Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ
रहा हूँ। We the people समण संघ जो बनाने का उद्देश्य क्यों पड़ा, क्यों जरूरत पड़ी, इसकी हमें क्यों आवश्यकता रही, उसी चीज को लेकर जो है ना हम आगे बढ़े। हम काफी सालों से सभी साथी विभिन्न संगठनों के रूप में विभिन्न क्षेत्र में काम करते रहे, खूब दबा के काम किया। और ये मैं तो ये कहूँ कि अगर इंडिया में अगर सबसे ज्यादा संगठन, सबसे ज्यादा संगठनों के रूप में या बाबा साहब या हमारे महापुरुषों को लेकर अगर किसी ने संघर्ष किया तो इसी समण समाज ने किया, S C S T O B C ने किया। लगातार जितने प्रोग्राम बाबा साहब के नाम से, हमारे हमारे महापुरुषों के नाम से हम करते रहे और हर जगह जय भीम और अलग अलग जातियों के संगठन, अलग अलग समुदाय के संगठन। मैं अगर ये ये कहूँ कि अगर एक जाति ले, शेड्यूल cast में ले, ओबीसी में ले या माइनॉरिटी में ले या एसटी में ले, तो एक जाति के भी लाखों संगठन हैं। जितनी जातियां हैं उससे कई हजार संगठन यहाँ लाख बन चुके हैं। जैसा कि हम प्राय एक जो है ना अभी नागपुर में थे तो bamcef ने बताया कि लगभग उनतीस लाख संगठन रजिस्टर्ड है। और क्योंकि मैं इंडस्ट्रीज में रहा हूँ, मुझे भी पता है हरियाणा में कई लाख संगठन हमारे समाज के हैं जो फर्म एंड सोसाइटी करते हैं, जिसमें हमारे रमेश कटके जी भी उसी रजिस्टर्ड फर्म सोसाइटी में शायद हैं। तो हर एरिया में दुनिया भर के संगठन बने हुए हैं। और जैसा कि बाबा साहब ने कहा, शिक्षित बनो, संगठित रहो, संघर्ष करो। हमने सोचा कि शिक्षित भी हम बन चुके हैं, संघर्ष में जैसे कि मैंने बताया संघर्ष हम लगातार कर रहे हैं, लेकिन जो संगठित की बात थी उसमें हमने जो है संगठित होने के बजाय संगठनों में हमने आपको बांट लिया और संगठनों के बाद जो हमारी ताकत है वो किन बिन हो गई।
लाद के गया था जहाँ पे एक चींटी नहीं जा सकती अंदर।
हम इस देश में बहुमत में होते हुए भी हम जो है ना अपने अधिकारों की दिन प्रतिदिन कुठाराघात होते हुए देख रहे हैं, हमारे अधिकार छीन रहे हैं कि जितना हमने संघर्ष किया, हम लगातार जो है ना संघर्ष करते आए, लेकिन किसी भी कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ने की बजाय हम पीछे चले गए। जैसा कि मैं प्राय एक बात बार बार बोलता हूँ, एक फैक्ट्री माल फैक्ट्री में मजदूरों ने हड़ताल कर दी और हड़ताल इस बात की करी कि हमारे 20 परसेंट वेजेज बढ़ाओ, नारे लगाए कि जो है ना हमारी 20 परसेंट तनख्वाह बढ़ाओ, वेजेज बढ़ाओ। तो मालिक ने सोचा कि ये तनख्वाह क्या बढ़ा रहे हैं, तो उन्होंने ये करने के बजाय कि हड़ताल कर रहे हैं ये लोग और काम नहीं कर रहे, तो उसने 20 परसेंट तनख्वाह डिडक्ट कर दी, उसको कम कर दिया।
तो अब हमारी मांग क्या होगी? सारे साथी जो बैठे हैं अभी, वो मैं लगभग एक सौ अड़तीस आदमी जो ने मेरी बात सुन रहे हैं, जो ऑल ओवर इंडिया में भी हैं, दूसरे देशों के लोग भी बैठे हैं। अब उसने 20 परसेंट तनख्वाह डिडक्ट कर दी, कम कर दी, उसकी काट ली। तो अब हमारी मांग होगी 20 परसेंट तनख्वाह बढ़ाने की बजाय 20 परसेंट तनख्वाह पूरी करो। हमारा नारा वो बदल गया और हमने मांग मांग करनी शुरू कर दी कि 20 प्रतिशत तनख्वाह बढ़ाओ। तो नारे लगा लिए तो उसने अपने अकाउंटेंट या जो भी था, जो बिल बनाते थे, उनसे पूछा भी क्या डिमांड इन लोगों की, अब क्या करने लग गए कि जी 20 परसेंट बढ़ाने की बजाय ये लोग 20 परसेंट तनख्वाह मैं जो हमारी कटी है उसको पूरा करने की बात होगी। तो उसने कहा कि चालाकी से बात करी कि भी आपकी हम तनख्वाह बढ़वा देते हैं तो आप एफिडेविट दे दो, आगे से हड़ताल नहीं करेंगे और हम पूरा जो है ना अपनी मजबूती से काम करेंगे, ईमानदारी से काम करेंगे, लगन से काम करेंगे। तो हमारे नेताओं ने क्या किया, जो नेतृत्व कर रहे थे उन्होंने कहा कि सही है, तो उसने उन्होंने अपना लिख के ले लिया और 20 परसेंट तनख्वाह बढ़ा दी। तो मैं कुछ साथियों से माइक ओपन करके कह सकते हैं कि 20 परसेंट तनख्वाह मैं जो ना काटी थी, 20 परसेंट तनख्वाह बढ़ा दी, तो क्या हुआ हमारे साथ? कोई एक दो दो साथी मेरा इसका जवाब अगर देना चाहे तो दे सकते हैं कि कि क्या हुआ, बराबर क्या हुआ, कोई बता सकता है?
कोई गेन नहीं हुआ था, जैसे जो तनख्वाह मिलती थी वही रही।
वही रहेगी। और कोई साथी बोलना चाहेगा?
नहीं सर, घट गई। पहले से घट गई सर।
ओके, और कोई साथी बोलेगा?
हेलो।
साहब जहाँ से चले जहाँ से चले थे वहीं पे आ गए।
अपना नाम भी बताते रहे।
हेलो।
अब एक मिनट, एक मिनट, अपना नाम भी बताते हैं, जहाँ से चले वहीं पहुंच गए।
हेलो।
आगे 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 के लिए
कौन बोल रहे हैं?
हेलो।
कल वाले विवाह जी।
आगे
हेलो सर जी।
हेलो।
हड़ताल।
कल वाले विवाह जी सर।
ओके, और कोई साथी?
हाँ सर जी।
हाँ सर।
चार
जी।
हेलो।
प्रतिशत घट गई भाई साहब।
हेलो।
सत्यवान जो ना नरेश जी आपके सामने बात रख रहे कि आप हरियाणा से हो और
हेलो।
बाबा कौन
अब मैं इस बात को कम कवर कर देता हूँ। अभी ये ये जो जो साथी कह रहे थे जहां से, हाँ जी बोलिए,
हेलो। हेलो सर।
बोले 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 बोलिए।
हेलो।
हाँ जी आवाज आ रही, बोलिए।
मैं हाँ, मैं दिवाकर खड़से।
हाँ जी आप बोलिए ना,
हेलो, मैं दिवाकर खड़से नासिक से बोल रहा हूँ। हेलो।
बोले आप, हेलो मत करें, आवाज आ रही है आपकी, बोलिए।
हाँ, मैं दिवाकर खड़से नासिक से बोल रहा हूँ। मैं के में डेवलपमेंट ऑफिसर की कार्यरत हूँ पद पे, और मैं कट्टे साहब के माध्यम से जुड़ा हुआ हूँ।
अभी आप कंसेप्ट चल रहा है, उसके बाद इंट्रोडक्शन देना प्लीज। ये तो बात कुछ और थी, उसमें आपने मेरी बात नहीं सुनी जिसका मैं जवाब मांग रहा था।
ओके ओके sir.
आप बीच में बाद में देना, अभी अभी रुके आप प्लीज।
ओके ओके.
हाँ।
तो साथियों, क्या कमाल हुआ कि काफी साथियों को देखो अब भी समझ समझ में नहीं आ रहा कि हम लग रहे दिन रात जो काम कर रहे हैं, हम सोच रहे हैं कि हम बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं। तो ये जो 20 परसेंट तनख्वाह का मामला था, 20 परसेंट काटी 80 होगी और 80 पर 20 परसेंट बढ़ा दी, छियानवे होगी। तो छियानवे होने के बाद भी हमने तालियां बजाई, धन्यवाद किया मैनेजमेंट का। हमारे साथ ये हालात हो रहा है, ये हालात क्यों हो रहा है, इसको सोचना पड़ेगा। हम कहते हैं राजनीतिक राजनीतिक राजनीतिक, वो चाबी, वो चाबी है, वो ताकत है कि सभी तालों की चाबी जो है राज, राज सत्ता है। हो सकता है कहीं ना, लेकिन सभी तालों की चाबी राज सत्ता नहीं है। और राज सत्ता लेने से लेने आ, के लिए भी हमने अपने आप को आकलन करना पड़ेगा कि राज सत्ता हमें कैसे मिलेगी। हम लगातार एक ही बात करें, बीच के जो काम थे हमने वो छोड़ दिए। कोई भी राजनेता हमारे बीच में आता है वो एक ही बात करता है कि पहले एमएलए एमपी बनाओ। क्या राजनीति में जितने एमएलए एमपी चाहिए थे क्या आपके समाज के नहीं है? आपके समाज के जितना आरक्षण बाबा साहब की पॉपुलेशन के हिसाब से है, राज सत्ता में आपका आरक्षण पूरा है, आपके एमपी एमएलए पूरे हैं। लेकिन एमपी एमएलए पूरे बनने के बाद, मंत्री पूरे होने के बाद भी, मैं पूरे होने के बाद भी आपकी बात आवाज क्यों नहीं उठाते? वो इसलिए नहीं उठाते, जैसा कि बाबा साहब ने डबल वोट का जो अधिकार जब की बात थी, मैं वो वो कारण आपका नहीं है। वो आपके जो एमएलए एमपी बनते हैं वो आपके आपके आप नहीं चुन के लाते, उनको पार्टियां चुन के लाती हैं और आपका दबाव नहीं होता। जैसे कि हरियाणा में अगर हम कहें कि जाटों की जो सरकार है, कोई भी सरकार बने, आजकल हरियाणा में जाटों की सरकार नहीं है, मुख्यमंत्री नहीं है, फिर भी उनकी चलती है। जैसा कि सर छोटू राम ने इन लोगों को कहा कि भाई इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ, ये लोग इकट्ठे हो गए। कहीं भी कुछ भी होता है ये लोग एकदम से बाहर आ जाते हैं। रोहतक के अंदर आठ हजार बच्चों का हॉस्टल है। रोहतक के अंदर एजिटेशन जब भी होता है तो रोहतक में होता है। रोहतक में क्या होता है, अगर दो हजार बच्चे भी साथ इकट्ठे होकर बाहर आ जाते हैं तो वो बहुत बड़ा जुलूस के रूप में बन जाता है। लेकिन हम जनसंख्या के मुकाबले में हम उन लोगों से भी ज्यादा हैं। तो कारण क्या है कि कारण यही है कि हम टुकड़ों में बटे हुए हैं, हम अलग अलग जातियों में बटे हुए हैं, अलग अलग संगठनों में बटे हुए हैं। इसलिए आप राजसत्ता में भी देख सकते हैं कि राजसत्ता में हमारी पार्टी, हमारी पार्टी, हमारी पार्टी हम करते हैं और करना भी चाहिए। लेकिन आपके जो ने पार्टियों के मुकाबले में कितनी पार्टियां बन चुकी हैं, क्या रिजल्ट आने की उम्मीद में लगा सकते हैं? ऐसी उम्मीद नहीं आ सकती।
इसलिए वी द पीपल ने ये प्रण किया कि हम जितना संघर्ष कर रहे हैं, जितनी लड़ाई लड़ रहे हैं, हम आगे की बजाय, जैसा कि मैंने एक फैक्ट्री का उदाहरण दिया, हमारे साथ हर कार्य क्षेत्र में ये हालात हो रहे हैं। हर रोजाना हम देखते हैं हमारे सामने आ, जो है ना, चाहे वो रिजर्वेशन का इशू हो, चाहे आपका बजट का इशू हो, चाहे एट्रोसिटी का मामला हो, तमाम तरह की चीजें दिन प्रतिदिन कम होती जा रही हैं। लेकिन एक एग्जाम्पल आपके सामने बहुत बड़ा पेश हुआ कि दो अप्रैल को, दो अप्रैल अठारह को बगैर नेता के, बगैर किसी पार्टी के आह्वान के, बगैर किसी संगठन के आह्वान के, कुछ लोगों ने कहीं से, शायद पंजाब से चिंगारी चली कि हम दो अप्रैल को मैं भारत बंद करेंगे। और दो अप्रैल को हमने भारत में देखा कि रोड, पूरे रोड जाम कर दिए समण समाज ने। और उसकी वजह से जो आपका जो ना बिल के अंदर, जो संविधान के अंदर जो आप जो ना इन्होंने एट्रोसिटी एक्ट को डाउन कर दिया था, खत्म करने का काम किया था, वो दो अप्रैल की एक एक झलक से केवल पांच छह घंटे रोड पर आने से आपका वो जो पेज था, आपका जो अधिकार था, वो पहले से भी मजबूती से आया। तो किस कारण से? जोड़े और जोड़ने से, लोग रोड पर आने से। तो इसलिए हमें जो है ना मैं इकट्ठा होना पड़ेगा। इसलिए वी द पीपल ने ये प्रण किया है कि हमने अपने सारे संगठनों की जो ना चीज छोड़कर हमने एक समण संघ में आना है और हमें एक बगैर नेता के, बगैर पद के, बगैर किसी और लालच के हम अगर इकट्ठे होते हैं तो हमारी ताकत बढ़ती है। जैसा कि आपने देखा होगा कि पूरे मैं जो न कहीं भी आप मैं कोई जानवर है, पशु पक्षी है, वो झुंड में रहता है। शेर वन का राजा होता है, वन का राजा होने के नात बाद भी वो झुंड में रहता है। अगर वो अकेला अकेला रहेगा, मैं जो ना अकेला चलेगा तो देखते होंगे आप जो ना भैंस या और जो ना जानवर है उसको मार देते हैं। इसलिए शेर जो अपने आप को ताकतवर कहता है उसको भी झुंड में रहने की आवश्यकता है। लेकिन आप लोग तो शेर के मुकाबले में ताकतवर नहीं है अकेले, लेकिन हम इकट्ठे हो जाते हैं तो उससे भी ताकतवर होते हैं। इसी प्रकार से आप कोई भी छोटे छोटे जानवर देखोगे, पेड़ पौधे देखोगे, पेड़ पौधा भी जो झुंड में होता है उसकी जो है ना उसके ऊपर चोट कम होती है। पत्थर भी, इवन इवन पहाड़ भी जो बड़े मजबूती से जो झुंड में है, जो इकट्ठे हैं, वो पहाड़ों की भी बारिश भी, प्रकृति भी नुकसान नहीं कर सकती। इसलिए समण संघ जो है ना हमें संघ के रूप में काम करना चाहिए। जो साथी कहीं भी किसी संगठन से जुड़े हुए हैं, अगर उस संगठन में देखेंगे उसके रिजल्ट क्या है, उस संगठन से क्या रिजल्ट आ रहा है। छोटा मोटा रिजल्ट की बात हो सकती है कि कोई एकदम से झगड़ा हो जाए, कोई संगठन बीच में आ जाए, शायद बचाव हो जाए, वो हमें करते रहना चाहिए।
लेकिन संगठन का इतना हमने गर्व नहीं करना चाहिए कि मैं फलाने संगठन का पदाधिकारी हूँ, मैं उसका संगठन का जनरल सेक्रेटरी हूँ। अरे भाई, उस उस कंसेप्ट से स्टार्टिंग में हो सकता है कि हमारा लाभ हुआ हो, लेकिन अब हमारा दिन प्रतिदिन नुकसान होता जा रहा है। जैसा कि पिछली बार बीजेपी की जो सरकार बनी, केवल पैंतीस छत्तीस परसेंट से बनी, पैंतीस छत्तीस परसेंट और उसके मुकाबले में जो पैंसठ परसेंट है, पैंसठ चौसठ पैंसठ परसेंट लोग जो है ना उसके विपक्ष में हैं, लेकिन राज कर रहे हैं। तो इसलिए हमें अपने आप की ताकत को पहचानना होगा, हमें इकट्ठा होना पड़ेगा। इस संघ के अंदर जो है ना, मैं जो बात है, ना कोई प्रधान है और ना इसमें पैसे लिए जाते। पैसे क्यों नहीं लिए जाते कि पैसे खर्च नहीं होते, खर्च करने की आवश्यकता ही नहीं है। हमने ऐसी जगह मीटिंगें करनी चाहिए जहां हमारा खर्चा ना हो, हमें बहुत बड़े बड़े हॉल बुक कराने की जरूरत नहीं है, जो हमारी सार्वजनिक जगह वहां करनी चाहिए। और जो जो मीटिंग में जाते हैं वो लोग अपना खाना खुद लेके जाते हैं, अपनी चादर खुद लेके जाते हैं, पानी खुद लेके जाते हैं। अगर हम पैसा इकट्ठा करते हैं तो कुछ साथी जो पैसा देते हैं वो देखते हैं कि भाई क्या रिजल्ट आया, उससे क्या हो गया कि वो संगठन मजबूत हो गया, फिर उसने प्रोग्राम रख दिया, फिर वो प्रधान बन गया, जनरल सेक्रेटरी बन गया, और वो अपने आप में प्रधान और जनरल सेक्रेटरी अगर किसी दूसरे की मीटिंग में जाता है तो वो नीचे बैठने के लिए नहीं जाता, वो सोचता है कि मैं स्टेज पर जाके बैठूं, मुझे दो घंटे भाषण देना का मौका मिलना चाहिए। उस वजह से हमारी ताकत नहीं बनती और हम एक दूसरे के प्रोग्राम में इकट्ठे नहीं होते। आप देखते होंगे कि बाबा साहब की अभी महापरिनिर्वाण दिवस था, एक एक शहर में पांच पांच चार पांच पांच छह छह जगह सौ दो सौ पचास आदमी मीटिंगें कर रहे हैं। ठीक है, थोड़ी जागरूकता हो सकती है, लेकिन वो आपस में इकट्ठे नहीं होते। अगर कोई इमरजेंसी आती है, जो पांच छह संगठन काम कर रहे हैं वो इकट्ठे नहीं होते, उनमें ईगो है। उस ईगो को तोड़ने के लिए जो बुद्ध के समय से भी पहले का जो संघ था, जो शनि चर्चा थी, जैसा कि सुधीर राज जी भी बार बार बताते हैं, और सुधीर राज जी के साथ साथ मिलके हम बहुत सालों से हम मिलकर काम कर रहे थे। लेकिन जो अब हमने अपने पुराने इतिहास को जाना है, जो शूद्र की बात बताते हैं, जो चमार की बात बताते हैं, जो जो है ना यहाँ भंगी की बात बताते हैं, जो अछूत की बात बताते हैं, वो ज्ञान हमें नहीं था, या जो साथी सुन रहे हैं उनको भी नहीं था कि अछूत किसको कहते थे, शुद्ध शूद्र किसको कहा गया है, चमार कौन है। चमार चमड़े से जोड़ दिया गया, लेकिन चमार का इतिहास जो है ना हमारे चद्दर से आया, चीवर से आया। हम चीवरधारी थे, भंगी भंग ज्ञान तथागत बुद्ध भंग ज्ञानी थे।
अगर एक गिलास पानी आपकी मेज पर रखा हो तो वो आपके पेट में आ जाता है, और अगर लाखों और करोड़ों गिलास पानी आपके आसपास आ जाए तो वो आपको डुबो देता है। यानी कि पानी अगर थोड़ा है और अकेला है तो वो आपके पेट में चला जाएगा, आप उस पर काबिज हो जाएँगे, मगर अगर पानी बहुत ज्यादा हो तो वो आपको डुबो देगा। मतलब अगर निर्जीव चीज भी इकट्ठा होती है तो वो भी ताकतवर हो जाती है। समुद्र में पानी पानी है तो वो ताकतवर है, जहाज को भी डुबो देता है, और जो नदी नालों में छोटा मोटा पानी होता है उसमें नाव भी नहीं तैरती। ये प्राकृतिक सिद्धांत है कि गेहूँ का एक दाना किसी काम का नहीं है, और गेहूँ का अगर ढेर हो तो वो किसी का भूख को मिटा सकता है। ये छोटी-छोटी बातें जो प्रकृति बताती है हमको, वो ये कहती है कि मैंने तुमको इकट्ठा होना सिखाया है। इसलिए जब हम पैदा हुए, जब हम बने, तो हम कबीलों में, कुनबों में, गुफाओं में, पेड़ों के ऊपर, डाल के ऊपर इकट्ठे रहा करते थे। इसीलिए हम बचे, और जो इकट्ठे नहीं रह पाए वो मारे गए। ये सिद्धांत इतना गजब का सिद्धांत है, और इस इस सिद्धांत को हम पहले से पालन करने वाले लोग हैं। यानी कबीलों में रहने वाले, जो आपने सुना होगा गोत, बुद्ध का भी एक गोत है। गोत बोलते हैं कबीले के नाम को, यानी गौतम जो नाम है वो उनके कबीले का गोत है। गौतमी उनकी मा, जो माता है उनका नाम है, गौतम उनका नाम है, तो गौतम उनकी लाइनेज है। ये गोत शब्द हमारा ही है, हमारे इकट्ठे रहने के लोगों की पहचान। तू किस कुनबे से, तू किस कबीले से आया, तेरा क्या गोत है। ये गोत भारत में पुराने समय से चले आ रहे हैं। पाली में गोत्र कहते हैं और बाद में संस्कृत भाषा में इसको गोत्र कर दिया। इसलिए जितने भी हमारे गोत्र हैं वो ये हमें बताते हैं कि हम कुनबों में रहने वाले, कबीलों में रहने वाले लोग हैं। और जितने भी नगर हैं, नगर का मतलब है जहाँ नाग लोग रहते थे वही नगर हैं। तो जितने भी नगर हैं या जितने भी नगरी हैं या जितने भी निगम हैं, ये सब वो लोग हैं जहाँ नाग लोग यानी हम लोग झुंड में रहते थे। जैसा कि बाबा साहब Ambedkar ने बताया कि नागवंशी हैं हम, नाग एक लाइन से आ रहे हैं। और जो सांप बना हुआ है वो सांप नाग नहीं है। नाग दरअसल हमारा जो टोटम है यानी हमारा जो गोत्र का चिन्ह है वो हाथी रहा है। यानी कि हमारी पहचान की जो चिन्ह है, जैसे आज हम अपनी पहचान का समण संघ का हमने वी बनाया है। दरअसल ये वी तो हमने इसलिए बना दिया क्योंकि अगर हाथी हम बनाते तो उसको लोग दूसरी तरह से ले जाते, मगर असली जो हमारा चिन्ह है वो हाथी है। और नाग को हाथी और हाथी को नाग कहते हैं। बाबा साहब Ambedkar ने कई बार बताया और किताब पाली के अंदर सोलहवें वॉल्यूम में साफ लिखा हुआ है।
तो ये सारी चीजें चीख चीख के चिल्ला चिल्ला के बताती हैं कि इकट्ठे रहने की आदत हमें है, इकट्ठे हम रहते हैं, हम ही वो लोग हैं जो इकट्ठे रहे, बाकी तो सब बिखरे हुए रहे। और जो बाहर से लोग आए थे वो तो बिखरे हुए लोग थे, इसलिए तो भागे वो। अगर वो इकट्ठे होते तो कहीं क्यों जाते, वो बिखरे हुए लोग थे। तो ये आदत हमारी, हमारे साथ ना रहे, इसलिए हमको लगातार बार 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 उन लोगों ने जो ये जानते थे कि इकट्ठे होने के फायदे हैं और ये इकट्ठे होके ताकतवर हो जाते हैं, हमको छोटे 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 अलग अलग तरह के चीजों में फैसला के भुसला के हमको तोड़ने की कोशिश की। हमारा कोई आदमी जो काम करता था उस, उसको कह दिया कि जिसको काम करता है उसी काम में रहना चाहिए, जो जैसे है जहां है उसको वहीं, जो जग, जो जहां जिस जगह है वहीं, ताकि हम इकट्ठे ना रहें। ये आदत हमारी तब तक रही जब तक हमारा पूरा शासन नहीं चला गया और बाबा साहब नहीं आ गए। बाबा साहब आते ही इस बात को समझ गए, हम तो संघ में रहने वाले लोग हैं, हमारा तो समण संघ है जो बार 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 जिक्र आता है संघ का, क्योंकि संघ जो नाम है वो भारत में चलता है और भारतीय नाम है और पुराना नाम है और पाली का नाम है। तो संघ के मालिक वो जो पुराने हैं और जो पाली को जानते हैं, और वो तो हम हैं। काले लोग, मोटे लोग, पक्के रंग के लोग, हम ही वो लोग हैं जो संघ के असली हकदार और मालिक हैं। संघ चला गया तो शक्ति चली गई, क्योंकि संघ में शक्ति होती है। संघ चला गया तो शक्ति चली गई। पानी जब तक इकट्ठा रहेगा समुद्र में जहाज को डुबो देगा, अलग अलग बिखेर दो उसको, फिर वो समुद्र नहीं रहता, फिर तो वो ग्लास में आ गया, बोतल में आ गया, फ्रिज में आ गया, घड़े में आ गया, मटके में आ गया, नाली में आ गया, फिर ताकतवर नहीं है। मगर वो बहता हुआ बहता हुआ फिर समुद्र में चला जाए तो फिर पावरफुल हो जाएगा, फिर ताकतवर हो जाएगा। बस यही काम करना है कि हमें जो अलग-अलग हमको अलग-अलग कर दिया है, हमको बहते बहते इकट्ठे, लुढ़कते फुड़कते, किसी भी तरह से खिचड़ते फिचड़ते इकट्ठा होना है। इकट्ठा अगर हम हो गए तो समुद्र बन जाएंगे, और समुद्र बन जाएंगे तो एक लहर ही बहुत होती है छोटे मोटे टापू को डुबाने के लिए। और समुद्र से सब डरते हैं क्योंकि उसकी गहराई बहुत होती है, उसमें इतनी गहराई होती है कि वो अच्छे अच्छों को डुबो के शांति से बैठा रहता है, चिल्लाता भी नहीं है। वही समुद्र हैं हम। ये बात जितनी जल्दी हम समझ लेंगे उतनी जल्दी हम अपने बच्चों को और अपने आप को बचा लेंगे, और जितना देर से समझेंगे उतनी देर हो जाएगी अपने बच्चों को बचाने के लिए। आज का कंसेप्ट महाराष्ट्र का और हरियाणा का कंसेप्ट है। महाराष्ट्र के लोगों को ये ताज्जुब हुआ कि हरियाणा के लोगों में इतना ज्यादा जागरूकता, इतना ज्यादा अम्बेडकरिज्म क्यों है। महाराष्ट्र के लोगों को ये पता ही नहीं कि भगवान बुद्ध, यानी बुद्ध जिन्होंने पहला संघ बनाया और लोगों को इकट्ठा किया, लोगों को आजाद किया, लोगों को मुक्त किया, लोगों को दुख मुक्त किया, वो हरियाणा में आए। और हरियाणा तो पूरा यहाँ से लेकर पूरा पूरा गंधार से लेकर कंधार से लेकर पूरा ऊपर तक पहाड़ों तक जितना भी पंजाब है, सारा पाकिस्तान वाला भी और ईरान तक, वो तो सारा बुद्ध की नगरी रहा है। वहाँ तो एक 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 टीले पर बुद्ध मिलते हैं। पंजाब तो टीलों से भरा हुआ है। टीलों का मतलब है स्तूप, मिट्टी के स्तूप भरा पड़ा है पंजाब तो। और हरियाणा के तो हर ज़िले में बुद्ध की चिन्ह मिलते हैं। और हरियाणा के तो लोगों के बारे में बुद्ध कहा भी था, ये लोग तो पुराने जन्मजात संगी हैं। ऐसा बुद्ध ने बताया कि ये तो पुराने लोग इकट्ठे रहने वाले, panchseela के रहने वाले लोग हैं। और महाराष्ट्र के लोग तो आप जानते ही हैं, जिन्होंने पूरी पूरी क्रांति की हुई है और वहाँ बुद्ध की कितनी गुफाएँ मिलती हैं, कितनी नहीं। तो दोनों अलग कहाँ हुए? दोनों एक ही हैं, दोनों भाई भाई हैं। और खाली महाराष्ट्र और खाली हरियाणा की बात क्यों करें? भारत के किसी भी हिस्से में उठा लें, हमारी सभ्यता चीख चीख के हमें कहती है, हम ही समण संगी हैं, हम ही भाई हैं और हम ही बहन भाई आपस में हैं और कोई है भी नहीं। बस इतना सा अगर हम जान लेंगे तो हमको काम करना है। ये काम जानने का बाबा साहब बता के गए, इसलिए उस पर रिसर्च करके समय खराब नहीं करना है। तो उस काम को आगे बढ़ाना है, आगे बढ़ाना है, आगे बढ़ाना है। और कैसे आगे बढ़ाना है और कब तक आगे बढ़ाना है? हमेशा के लिए बढ़ाना है और 24 घंटे बढ़ाना है। एक हिरन जो जंगल में होता है या झुंड में जो हिरन होते हैं, वो कभी ऐसा नहीं सोचते कि अब शेर मेरे पीछे आया और मैं दौड़ के शेर से बच गया तो अब मैं हमेशा के लिए बच गया। वो जो हिरन है उसके 24 घंटे कान खड़े रहते हैं। जब वो खाना खाता है, घास चरता है, तब भी उसके कान खड़े रहते हैं। जरा सी आहट होती है तो खाना छोड़ देता है और देखता है इधर उधर कहाँ है कहाँ। खुशबू पहचानने की कोशिश करता है कि आसपास कोई चीता शेर की खुशबू और स्मेल तो नहीं आ रही है। और जरा सी आहट आती है, चाहे झूठे की आहट हो तो भी वो भाग लेता है और 24 घंटे अलर्ट रहता है। अपनी जान बचाने के लिए, अपने बच्चों की जान बचाने के लिए वो 24 घंटे सुरक्षा के लिए अलर्ट रहता है, सावधान रहता रहता है, इसलिए वो ज़िंदा रहता है। जिस दिन वो अपनी सावधानी से हट जाता है, खाने में मशगूल हो जाए या आहट सुनना बंद कर दे, उसी दिन वो चीता और शेर के चंगुल में फंस जाता है और मारा जाता है। हम लोगों ने अपनी सुरक्षा के लिए जो आहट आनी चाहिए थी, जो सावधानी बरतनी चाहिए थी, उसमें हम चूक गए, उसको हमने छोड़ दिया। कुछ लोग शराब में लग गए, कुछ व्यभिचार में लग गए, कुछ पाप में लग गए, कुछ झूठ बोलने में लग गए, कुछ ये जो जितने भी हैं नशे हैं, पते हैं, इन सब चीजों में जो panchseela है वो हमने तोड़ दिया। panchseela हमारी सुरक्षा की गारंटी थी। जैसे जैसे हम उसे छोड़ते गए वैसे वैसे असावधान होते गए और फिर शेर ने हमको दबोच लिया। शेर का मतलब है उन लोगों ने दबोच लिया जो कुछ काम नहीं करना चाहते, क्योंकि मनुष्य का स्वभाव होता है कि वो कुछ काम नहीं करना चाहता, तो वो दूसरों पर राज करना चाहता है। दूसरे लोग काम करके दें उसको, तो हम उनके चंगुल में फंस गए और उनका काम कर रहे हैं और वो हमसे काम करा रहे हैं। हम सावधान नहीं हुए। बाबा साहब Ambedkar 24 घंटे अलर्ट रहते थे, 24 घंटे।
वो हिरन की तरह अलर्ट नहीं रहते थे, वो शेर की तरह चौकन्ने रहते थे। शेर भी 24 घंटे अलर्ट रहता है शिकार करने के लिए। वो भी जरा सी आहट होती है तो फ़ौरन उसके कान खड़े हो जाते हैं कि कोई जानवर आसपास है तो शिकार कर ले। तो 24 घंटे अलर्ट रहता है तो वो शेर की तरह अलर्ट रहा करते थे, इसलिए यहाँ तक हमको पहुँचाया। और हम कितने नालायक हैं, आराम से रजाई तान कर सो गए, क्योंकि बाबा साहब ने कुछ दो चार पैसे की नौकरी दिला दी, कुछ को मिल गई, कुछ को सुरक्षा सी मिल गई, कुछ बोलने लगे, कुछ को लगा कि संविधान में अधिकार मिल जाएगा, कुछ को वोट का अधिकार मिल गया, कुछ एमएलए एमपी बन गए, कुछ को छोटा मोटा इधर उधर मिल गया, बाकियों को मिला भी नहीं। वो उसी में खुश हो गए और आराम से घर जाके सो गए। अब हमारा, हमें कोई चिंता नहीं है। सुरक्षा जो 24 घंटे लड़ रहते हैं और अपने काम के लिए आगे बढ़ते रहते हैं और लगातार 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 काम करते रहते हैं, वही बचते हैं। तो हम जो मारे गए हैं, इसलिए मारे गए हैं कि और जो लोग हैं वो 24 घंटे लगातार काम कर रहे हैं, वो सोते नहीं है। वो वो रात दिन रात दिन रात दिन अपनी सुरक्षा, अपनी संवर्धन, अपने बढ़ाने के लिए अपने आप को आगे बढ़ने
हिस्ट्री की मैं बताता हूँ ना, जैसे पैलियोलिथिक का में फिर वो सिविलाइजेशन।
काम कर रहे हैं। तो वो जो काम कर रहे हैं, उस काम को अगर आपने छोटा करना है तो आपको ज़्यादा काम करना पड़ेगा, तो ज़्यादा काम करने वाला जीतेगा। और अगर आपने उस काम को बड़ा रखा और कम काम किया तो आप हार जाओगे। ये लड़ाई है। इसलिए हर आदमी को मेहनत करनी पड़ेगी, इसलिए हर आदमी को जागना पड़ेगा, जगाना पड़ेगा, इसलिए हर आदमी को इकट्ठा होना पड़ेगा। कोई ये सोचे या पोर्टल पे एक सौ सत्तावन आदमी है, वो इकट्ठे हो गए, वो बहुत बढ़िया बोल रहे हैं, दिन रात लगे पड़े, हमारा काम तो हो गया। अगर ऐसा होना होता तो अब तक तो सौ बार हो जाता। 78 से 22 साल वो हो गए और 21 साल, ये 43 साल से लगातार लगातार कुछ लोग जग रहे हैं, जो साहब Kanshiram ने जगाए थे, बात नहीं बनी, बल्कि बात बिगड़ गई, क्योंकि वो जगाने वाले लोग ही टुकड़ों में बट गए और नुकसान हो गया। तो सारे जग जाते तो बात बन जाती और लगातार जगे रहते, क्योंकि अगर हम पहले असोक के समय से लगातार जगे रहते तो असोक तो नागवंशी था, असोक तो समण था, तो असोक तो सारे के सारे उसने राज्य जो प्राप्त किया, कितना जगा हुआ था वो कि उसने ईरान से लेकर बर्मा तक महाभारत बना दिया। पहली बार दुनिया में महाभारत बना, उससे पहले तो छोटा सा भारत था, अभी भी छोटा भारत है, महा माने बड़ा होता है, तो बड़ा भारत तो असोक ने बनाया, वही महाभारत का रचयिता है। तो वो विजिल था, वो जागरूक था, वो जगह रहता था, इसलिए वो लगातार लगातार प्रयास करता था और अपने परिवार को बढ़ाता चला गया। उसके बाद में जो लोग आए उन्होंने भी उसको मेंटेन करके रखा, पर उसके बाद में जो निकम्मे लोग आए वो सो गए और ये महाभारत फिर भारत छोटा छोटा होता चला गया। इसमें से नेपाल निकल गया, इसमें से अफ़गानिस्तान निकल गया, इसमें से बांग्लादेश निकल गया, इसमें से पाकिस्तान निकल गया, इसमें से ईरान का हिस्सा निकल गया, इसमें से श्रीलंका निकल गया, इसमें से बर्मा का हिस्सा निकल गया, सारे टुकड़े इसमें होते चले गए और ये छोटा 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 बनता चला गया और भारत रह गया।
वैसे ही हमारी जो आज़ादी थी अशोक के समय बहुत बड़ी थी, हम हर चीज के मालिक थे, क्योंकि हम, हमारे जो बुजुर्ग थे वो 24 घंटे जगे रहते थे और वो होशियार कहते थे, होशियार खबरदार जैसे चौकीदार बोलता है। और हमारे बाद के जो लोग आए वो निकम में, शराब में पड़ गए, जुए में पड़ गए, व्यभिचार में पड़ गए, सो गए, पड़ गए, उन्हें कोई चिंता नहीं, गुलामी मंजूर कर ली मगर जगना मंजूर नहीं किया। उसका नतीजा ये हुआ कि खाना भी खत्म हो गया, मरे का मांस खाने को मिलने लगा, घर से, गांव से बाहर निकाल दिया, शहर से बाहर निकाल दिया, नाले के पास बैठा दिया, तालाब के पास बैठा दिया, बहन बेटियों की इज्जत लूटने लगे, वो, वो भी नहीं बचा पाए, इतने निकम्मे हो गए। ये भला हो बाबा साहब का, फिर दोबारा से आए, बाबा साहब ने हमको इस लायक बनाया। फिर दोबारा वही स्थिति आने वाली है, क्योंकि बाबा साहब की बात नहीं मानी है, बाबा साहब का माल खा लिया, बाबा साहब की बात नहीं मानी है, तो नौकरी चली गई, तो पढ़ाई चली गई, तो स्वास्थ्य चला गया, तो फिर घर मकान बिकने की नौबत आ गई, फिर वहीं पहुंचने वाले हैं। दस साल से तीस साल, दस साल में सबकी नौकरी चली जाएगी, क्योंकि नौकरी पढ़ लिख के लोगे कहाँ, सरकारी डिपार्टमेंट सारे बिक चुके हैं, प्राइवेट में तो जात पूछ कर नौकरी देता है और एक लाख का काम दस हजार में कराएगा और आठ की जगह बारह घंटे काम लेगा, नियम सारे आगे हैं और सुनवाई कहीं होगी नहीं, ना कोर्ट में, ना वकील में, ना कहीं। और संविधान की तो आपको पता ही है कितने दिन रहे, कितने दिन, और रहे भी तो फिर सुनवाई कैसे होगी आप सब जानते हो। तो अभी एक मौका है कि इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ।
तो फ्री है।
हाँ तो फ्री है।
और अगर इकट्ठे हो जाते हो, अगर इकट्ठे हो जाते हो तो बचोगे, और अगर इकट्ठे नहीं होते हो तो मारे जाओगे, प्रकृति का सिद्धांत है। तो जब समुद्र के फोटो देखा करो तो देख लिया करो कि समुद्र इकट्ठा है तो ताकतवर है, और नाले का घर के आगे जो नाली है उसका फोटो देख लिया करो कि बहता पानी है तो नाली में सड़ता हुआ पानी है, इसका कोई इस्तेमाल नहीं होता, ये बेकार जाता है, इसमें तो लोग और गंदगी डाल देते हैं कि नाली है। तो इसलिए समुद्र बनना है तो इस पानी को इकट्ठा करना पड़ेगा, एक एक बूंद जो हम हैं उनको इकट्ठा होना पड़ेगा, अगर जान बचानी है बच्चों की तो। और अगर नहीं बचानी है तो जान तो वैसे जा ही रही है, फिर बैठ के इंतजार करो आराम से। दस से लेके तीस साल बचाने वाला कोई आने वाला नहीं है, ना बाबा साहब आएंगे, ना ज्योतिबा फुले आएंगे, ना पेरियार आएंगे, ना बुद्ध आएंगे, सब बता के रास्ता गए हैं, वो नहीं चलेंगे रास्ते पे, हम चलेंगे रास्ते पे अगर हमें बचना है, और हर एक को बचना है। इसीलिए जिद्द है जुड़ने की, जिद्द है जोड़ने की, जिद्द है जान बचाने की, जिद्द है सभी लोगों को इकट्ठा करने की, क्योंकि संविधान तभी जान बचाएगा जब सब इकट्ठे हो जाएंगे। इसलिए जितना जल्दी हम जुड़ेंगे उतनी जल्दी जीत जाएंगे, और जहां जहां लोग जुड़े हैं वहां वहां जीते हैं, और जब जब जुड़े हैं तब तब जीते हैं, और जैसे जैसे जुड़े हैं वैसे वैसे जीते हैं। उदाहरण किसानों का है, आपके नाच रहे हैं किसान आज, आज बॉर्डर पे नाच रहे हैं, उनकी सारी मांगे पूरी हो गई, उनके जश्न की फोटो आ रही है, क्योंकि वो इकट्ठे हो गए। वो संगठन थे तब तक कामयाब नहीं हुए, जब वो सारे इकट्ठे होकर संघ बनाए तब कामयाब हुए। ऐसे ही दो अप्रैल को हम इकट्ठे हुए तो कामयाब हो गए। ऐसे ashok के समय हम इकट्ठे थे तब कामयाब हुए। जब ashok के समय जुड़े तो महाभारत बना दिया, जब दो अप्रैल अट्ठारह को जुड़े तो एक अधिकार बचा लिया, किसान जुड़े तो संघ बनाया तो वो अपने अधिकार बचा के ले ले गए। अगर हम परमानेंट जुड़ जाएँ तो बुराई क्या है इसमें? कौन सा पैसा लग रहा है? समण संघ पैसे तो लेता नहीं साफ साफ कहता है किसी को पैसे देना भी मत, पैसे की ज़रूरत भी नहीं है इकट्ठा होने के लिए। और ना ही यहाँ नेतागिरी होती है, ना ही यहाँ कोई फ़ोटो छपते हैं, ना ही यहाँ कोई वीआईपी कल्चर है, ना यहाँ किसी को ये कहते हैं कि आपको ये चीज़ें ये है, यहाँ कोई नियम है, कानून है या कोई बंधन है, इसका कोई रजिस्ट्रेशन भी नहीं है, इसका कोई अकाउंट भी नहीं है। बिल्कुल तो खुला है जो समण संघ के नियम है, फिर जुड़ने में कोई दिक्कत हो तो बताइए। सिवाय उन नेताओं को दिक्कत होगी जिनकी रोजी रोटी से चलती है, क्योंकि उनको पैसा मिलता है तो उनका घर का खर्च चलता है। उनका घर चले हमें कोई दिक्कत नहीं, मगर हमारे घर का खर्च बंद हो गया तो उनका घर कैसे चलेगा? और वो नौबत आ रही है। इसलिए नेताओं को समझाओगे भाई तुम्हारा जो धंधा चंदा है ये बंद होने वाला है, जब हमारे पास ही पैसे नहीं होंगे तो तुम्हें कहाँ से देंगे? इसलिए कुछ दिन के लिए उनको पैसे देने बंद कर दो। उनसे कहना कि पैसे देंगे जब इकट्ठे होके आओगे तब, क्योंकि बाबा साहब ने ये कहा था संगठित रहो, तब ये कहा था कि बीसवां हिस्सा देना। ये नहीं कहा था बाबा साहब ने पे बैक टू सोसाइटी करनी है या बीसवां हिस्सा देना है तो लाखों संगठनों को देना है, ऐसा कोई स्टेटमेंट नहीं है बाबा साहब का। बाबा साहब ने कहा था सोसाइटी को पे बैक करना है, संगठन को पे बैक नहीं करना भाई। इसको आप समझे तो इसलिए कोई पैसा मांगने आता है किसी भी नाम से तो आप उसको साफ मना कर दो कि हमें वी द पीपल समण संघ ने मना किया हुआ है। वी द पीपल समण संघ कहता है कि पैसा देंगे जब इकट्ठे होके आओगे तब, तो ये लोग इकट्ठे हो जाएँगे जब इनका पैसा बंद होगा, और जब ये इकट्ठे हो जाएँगे तो समुद्र बन जाएँगे, तो हमारी जान बच जाएगी। और जब हमारी जान बच जाएगी तो फिर हम पैसा दे देंगे, जो बाबा साहब ने कहा है कोई दिक्कत नहीं है, बाबा साहब का आदेश है, हम मानेंगे, मगर देंगे जब जब इकट्ठे होके आओगे। इसलिए जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी जुड़ना है, यही समण संघ का काम है। कटके सर आ गए रमेश सर?
हाँ सर, हाँ आ गया।
आगे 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 बैठे।
हाँ बोलिए सर, महाराष्ट्र की तरफ से।
सभी साथियों को नमो बुद्धाय, जय भीम, जय संविधान। आ, मेरा नेटवर्क का प्रॉब्लम था, इसीलिए थोड़ा आ, आ, आवाज का प्रॉब्लम था, तो अभी ठीक हो गया। साथियों, अभी आ, दो साथियों ने हमें बताया कि विद पीपल क्या है, विद पीपल में करना क्या है। करमवीर सर और Sudhir Raj Singh सर ने बताया कि विद पीपल से, विद पीपल में जुड़ने से क्या होने वाला है। मैं इसी बात को थोड़ा आगे ले जाना चाहता हूँ। आज हम लोग एक सौ सत्तावन लोग हैं, उसमें महाराष्ट्र से करीब बाईस लोग मुझे दिखाई दे रहे हैं। तो सबसे पहले मैं ये बात बताना चाहता हूँ कि विद पीपल क्या है, विद पीपल कैसे बना, विद पीपल में कौन की कौन आ सकता है, विद पीपल काम क्या करता है, विद पीपल में रहने के बाद क्या बेनिफिट्स मिलने वाले हैं हमें, और विद पीपल आगे जाके क्या कर सकता है। तो ये सारी बात मैं संक्षिप्त में बताऊँगा। पहली बात तो बाबा साहब Ambedkar ने जो हमें संविधान दिया है, उस संविधान का जो पहला अक्षर है We the people of India, हम भारत के लोग। बाबा साहब ने we the people of India क्यों कहा? क्योंकि संविधान सभा जब शुरू हुई थी तो जो लोग हिंदू थे वो कहते थे कि संविधान की शुरुआत हमें ईश्वर के नाम से, गॉड, ईश्वर के नाम से करना चाहिए। जो लोग क्रिश्चियन थे वो कहते थे कि गॉड के नाम से करना चाहिए। जो मुस्लिम थे वो कहते थे कि अल्लाह के नाम से। सिख लोग थे तो वो वो कहते थे कि वो जो उनका यह है उसके नाम से कहना चाहिए। लेकिन बाबा साहब ने वो रेजोल्यूशन मूव किया संविधान सभा में। उन्होंने कहा कि इस देश को अगर राष्ट्र बनाना है और हमें संगठित रहना है, इस देश को राष्ट्र बनाने के बाद, संगठित रहने के बाद और हमारे बीच में बंधुत्व का नाता होने के लिए हमें we the people of India, हम भारत के लोग ये कहना चाहिए। और इसी बात से we the people के बाद से संविधान की शुरुआत हुई। और संविधान एक ऐसा माध्यम है जो कि इस देश के हर इंसान
कटके साहब एक बार आपकी माइक अनम्यूट हो गया।
वी द पीपल का भी मोटिव ऐसा है कि वी द पीपल जो संविधान बात करता है वही बात करता है। अब बाबा साहब ने क्या कहा था? बाबा साहब ने 1920 में अपना कार्य शुरू किया, 1927 में 10,000 लोगों को इकट्ठा लाया, 1942 में बाबा साहब ने 75,000 लोग इकट्ठा किए और बा, बाबा साहब ने 1956 में 5 लाख लोगों को जोड़ा। मुझे बताओ कि 5 लाख लोग जो नागपुर के दीक्षा भूमि में आए थे उसमें से एक भी इंसान या एक भी आदमी ऐसा नहीं कहता था कि बाबा साहब ने हमें यूँ ही बुला लिया। वो एक भी इंसान बाबा साहब के खिलाफ या बाबा साहब से गैर सहमति नहीं दिखाता था। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि बाबा साहब ने लोगों को इकट्ठा होने का ही काम किया। अब बाबा साहब के बाद हम क्या कर रहे हैं? तो हमने क्या किया, बाबा साहब ने हमको तीन बातों में जोड़ दिया था। हम लोग 85% लोग हैं S C S T O B C. तो बाबा साहब ने ये सारे 6743 जातियों को तीन वर्ग में बांटा, वो एस सी, एस टी और ओबीसी। इसका मतलब है कि 6743 जातियों को संविधान के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए बाबा साहब ने तीन धड़ों में बांटा और उनको अधिकार दिलाए, जो फंडामेंटल राइट दिए और directive principle of state policy से जो भी शासन चलाते थे उनके लिए काम दे दिया। अब हमने क्या किया, हमने छह तैतालीस जातियों को जोड़ने के लिए उनतीस लाख संगठन बनाए। और हम हर दिन ये कहते हैं कि हम S C S T OBC को इकट्ठा जोड़ने का काम करते हैं और हम लोग उनतीस लाख संगठन में से करीब साढ़े चार लाख संगठन जो एक्टिव है वो काम करते ऐसा बताते हैं। लेकिन परिणाम ऐसा हुआ कि सत्तर साल में ना हम इकट्ठा हुए, ना हम एक होकर हमारी सत्ता बना पाए। तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं तो भी हमारे सोचने में, काम करने के ढंग में कुछ ना कुछ तो भी गलती है। अब जाके विद पीपल के लोगों ने यही बात आकर पिछले सात महीने से इकट्ठा आकर सोचना शुरू कर दिया कि कौन सी बात है कि जो हमारे हमसे मिस हो रही है। तो उन्होंने ये देखा कि संविधान में जो लिखा है, बाबा साहब ने जो हमें बताया है वो, और भगवान बुद्ध ने जो संघ बनाया था, उसमें से कहीं ना कहीं तो भी हम लोग चूक रहे हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना है? तो भगवान बुद्ध तो पहले अकेले इंसान थे कि जो जागृत हुए, सम्यक संबुद्ध हुए। उन्होंने पहले पंचवर्गीय भिक्खु को जोड़ा, फिर यश को जोड़ा, यश के साथ पचपन लोग थे, ऐसे करके साठ लोग हो गए। तो भगवान ने उसका संघ बना लिया। और देखते देखते भगवान ने जो लोग सम्मासती में रहते थे, इसका मतलब जागृत हो जाते थे, वो तथागत बुद्ध के साथ जोड़ते थे। कोई भिक्खु संघ में आता, कोई भिक्खुनी संघ में आ जाती, और कोई उपासक संघ में आता, कोई उपासिका संघ में आ जाता, और कोई लोग सिर्फ राजा महाराजा थे, वो संघ को मदद करने का काम करते थे। देखते देखते करीब भगवान बुद्ध के संघ में दस हजार लोग जुड़े और उसमें से करीब तीन चार हजार लोग अरहत बने थे। तो इसका मतलब यह हुआ कि एक आदमी अगर जागृत हो जाता है और समाज को सही ढंग से ले जाता है तो वो सब लोगों को इकट्ठा जोड़ सकता है। यही बात हम लोगों को पिचासी प्रतिशत लोगों को करनी थी, लेकिन हमने गणित उल्टा कर दिया। हमने संगठन ज्यादा बढ़ाए और उनतीस लाख संगठन बनाकर हम छह हजार सात सौ तैतालीस जातियों को जोड़ने का पिछले सत्तर साल से कार्यक्रम आरंभ करे किए हुए और काम कर रहे हैं। हमारे बीच में कुछ ना कुछ तो भी जोड़ने के लिए कमियां हैं। विद पीपल वही कमियां हमारे बीच की तोड़ना चाहता है, हमें जोड़ना चाहता है। अब विद पीपल में कौन जुड़ सकता है? जो तथागत बुद्ध के समन का, समण संघ का जो अनुयायी है, जो साथी है, बाबा साहब Ambedkar के विचारों पर चलने वाला जो भी बहुजन समाज का जो आदमी है, भारत का नागरिक है, वो जुड़ सकता है। सिर्फ उसने क्या करना है तो अपने बीच के जो राग, लोभ, द्वेष, मोह, ये जो बातें हमारी, पद, पैसा, प्रतिष्ठा और अहंकार, ये जो बातें भगवान बुद्ध ने धम्म में कही है, इस बात को जोड़ छोड़ना है। और ये बातें हम धीरे धीरे अगर छोड़ते जाएंगे तो हम अपने आप एक दूसरे के साथ जुड़ते जाएंगे। अब ये जुड़ने के बाद क्या होने वाला, इसका मैं दो चार उदाहरण देता हूँ। पिछले पांच मई से हम लोग कुछ पहले दस पंद्रह लोग जुड़े, फिर डेढ़ सौ दो सौ लोग जुड़े, और आज जो स्पोक लोग हैं जो कि इसके इसका उसकी भूमिका बताते हैं, इसके बारे में प्रचार प्रचार कर, प्रचार प्रसार करते हैं, ऐसे करीब 700 लोग हैं, जिसमें से करीब डेढ़ सौ पौने दो सौ लोग हर दिन जुड़ते हैं। इसका मतलब हम लोग सात सात महीने से अगर हम लोग विचारों का आदान प्रदान करते हैं तो उसमें से हम डेढ़ सौ दो सौ लोग कड़वे हम जोड़ने वाले लोग बन गए, हम केडर बन गए। तो बाकी के लोगों को क्या करना है, तो इसका बेनिफिट क्या है देखना, क्या बेनिफिट होता है। मैं एक उदाहरण देता हूँ। मेरा एक दोस्त है जो यवतमाल में बीएसएल में इंजीनियर है, काम करता है, वान पंडित जी वानखड़े उनका नाम। तो उन उनको एक अपने यूपी के साथी का फोन आया कि मेरा एक रिलेटिव है जो कि गोवा में बीएसएल में काम करता है और उसको पूना में ट्रांसफर करना है। अब वानखड़े साहब ने उस यूपी के साथी को कभी देखा ही नहीं है, सिर्फ हमारे विद पीपल में उनकी पहचान हो गई और उनके गोवा का जो उनका जो रिलेटिव है उसकी ट्रांसफर करने का काम कर दिया। दूसरी बात मैं बताता हूँ कि एक दूसरे साथी का मुझे यूपी से फोन आता है, उनकी सास जो है, उनकी मदर इन लॉ है, मालाड मुंबई में रहती है और उनको हार्ट अटैक आ गया, उनको हॉस्पिटल में एडमिट होना था। उन्होंने मुझे फोन किया। मेरा एक दोस्त जो डॉक्टर है जो मालाड में रहता है, उसको सिर्फ मैंने एक ही फोन किया, आधे पौने घंटे में उस महिला को मालाड के हॉस्पिटल में भर्ती किया गया। ये ताकत है विद द पीपल की। विद द पीपल में अगर हम लोग जुड़ते हैं तो हमारे काम अपने आप बनते जाते हैं और हम अपने आप में इतने जुड़ जाते हैं कि जैसे कि हम एक दूसरे के सगे संबंधी हैं। अब ये जो 170 175 लोग हर दिन जुड़ते हैं, ये लोग अगर 2-3 दिन में अगर विद द पीपल से नहीं जुड़ते हैं तो उनको कैसा कैसा लगता है कि मैं क्यों विद द पीपल से नहीं जुड़ा हूँ। तो ये जो बंधन है हमारा, ये बंधन जोड़ने का माध्यम है विद द पीपल. इसलिए विद द पीपल से हमको जुड़ना है, हमें एक दूसरे के साथ जुड़ना है, जोड़ना है। जुड़ने से ही हमारा काम बनने वाला है, जोड़ने से ही हमारा काम बनने वाला है और देखते देखते हमारा कारवां बनेगा। बाबा साहब ने जो संघ बनाया था, बुद्ध ने जो संघ बनाया था, वही संघ हम फिर से जोड़ेंगे और 6743 जाति को जोड़ने में हमें कोई देर नहीं लगेगी। इसीलिए हमको विद पीपल से जुड़ना है। इसी का इसी भाग जो है हम लोग ऑफलाइन भी मिलते हैं, जैसे कि 26 दिसंबर में हम लोग लखनऊ में मिल रहे हैं। लखनऊ में करीब 300 350 डॉक्टर्स लोग आएंगे और जो लोग डॉक्टर नहीं है वो भी लोग आ रहे हैं। तो हम लोग ऑफलाइन जुड़ेंगे, जैसे कि हम ऑनलाइन मिलते हैं वैसे हम लोग ऑफलाइन जुड़ने के बाद फिर हम एक दूसरे के साथ हमारे घनिष्ठ संबंध बन जाएंगे। हमने फिर यही सोचकर देखा, 30 जनवरी को हमने दीक्षा भूमि पर एक ऐसा ही समण संघ का एक कार्यक्रम आयोजित किया है, जिसमें कि नागपुर के कुछ लोग, महाराष्ट्र के सारे लोग और सारे भारत के करीब 20-22 राज्यों के लोग, करीब 300 350 लोग वहां पर आने वाले हैं।
और दीक्षा भूमि हमारे लिए प्रेरणा का स्रोत है, दीक्षा भूमि हमारा एनर्जी का पावर सेंटर है। दीक्षा भूमि में अगर हम आते हैं तो करीब करीब एक साल तक हमारी पूरी मानसिक बैटरी चार्ज होती है। तो इसी का भाग लेकर हमने 30 जनवरी को, जो कि इतवार आता है, उस दिन हमने सभी भारत के वी द पीपल के समण संघ के सभी साथियों को आमंत्रित करने का हम न्योता आपको देते हैं। आप आइए, जुड़ जाइए, हम दीक्षा भूमि में आएंगे, फिर हम एक दूसरे के साथ मिलने के लिए, एक दूसरे के जुड़ने के लिए और देखते देखते सारे भारतवर्ष को जोड़ने के लिए हम काम करेंगे। इसका मतलब क्या होगा कि जैसा जैसा हमारा कल्चरल सोशल प्रेशर बढ़ेगा, वैसा वैसा पॉलिटिकल लोगों में भी जागृति आने वाली है। यही काम वी द पीपल करता, करता है। इसलिए हमें इकट्ठा आना है, जुड़ना है, जोड़ना है और एक दूसरे के बीच की दुराइयां कम करनी है। यही बात इस जो वी द पीपल के कंसेप्ट से हम लोग हर दिन करते हैं। आप जुड़ते रहिए, हर दिन जुड़ते रहिए तो आपको ये कंसेप्ट समझ में आएगा और आप इसके लिए देखते देखते एक कार्यकर्ता बनेंगे, इसका केडर बनेंगे। इतनी बात करनी है। नमो बुद्धाय, जय भीम, जय भारत, जय संविधान।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
साधु साधु।